हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक और ब्रैंड न्यू वीडियो में और आज के इस वीडियो में मैं आपको सुनाओंगा एक रियल हॉरर स्टोरी जो मुझे रेडिट पर मिली थी तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के ये घटना कुछ साल पहले की है जब एक रोज मैं जंगल में घूम रहा था जिस जगह पर मैं घूम रहा था वो रास्ता बिल्कुल ही कच्चा था और कुछ देर घूमते घूमते मुझे एक अलग सी गंद का एहसास हुआ ये देखने के लिए कि ये गंद कहां से आ रही है मै थोड़ा आगे की तरफ पड़ा और जाडियों के पार जाकर देखा तो देखा कि वहां पर एक डेट बोडी पड़ी हुई थी जो कि किसी आदमी की थी उस आदमी की बोड़ी को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो काफी समय से यहां पर पड़ी हुई है जिसकी वज़ा स से वो बोड़ी काफी खराब हो गई थी और उसमें काफी सूजन भी आई हुई थी और काफी समय से इस तरह से पड़े रहने की वज़ा से बोड़ी का गलना भी शुरू हो गया था यह सब देखते ही मैंने पुलिस को फोन किया तो पुलिस वालों ने मुझे बोड़ी के प गहतना काफिध ज्यादा बयानक थी लेकिन इसके बाद जो मेरे साथ हुआ वो और भी ज्यादा डराने वाला था वो आदमी मुझे सपनों में दिखाई देने लगा, वो हमेशा मुझे एक इवात बोलता था, कि वो मुझे से बहुत ही ज्यादा गुसा है, क्योंकि जिस जगा पर वो इतने समय से अराम कर रहा था मैंने उसे वहाँ जाकर परिशान कर दिया और अब वो चाहता है कि मैं भी आत्मात्या कर लूँ हो सकता है कि ये सारी बाते सिर्फ मेरा वहम हो लेकिन ये सारी चीज़ें बहुत ही ज्यादा डिस्टरबिंग है वो इनसान आज भी मुझे सपनों में दिखता रहता है और इसमें कोई शक की बात नहीं है कि ये स्टोरी लिखने के बाद आज रात को भी वो मुझे जरूर दिखाई देगा